कुंभ राशि पर चल रहा शनि के साढ़े साती का दूसरा चरण, जाने कब मिलेगी शनि प्रकोप से मुक्ति और इस चरण का क्या पड़ेगा प्रभाव। शनि की साढ़े साती का दूसरा चरण कुंभ राशि वालों पर चल रहा है। शनि की साढ़े साती के कितने चरण होते हैं व किस तरह का प्रभाव होता है, जानिए। ज्योतिष शास्त्र में शनि ग्रह को न्याय के देवता व कर्म फलदाता माना गया है। शनि हर ढाई साल में राशि परिवर्तन करते हैं। शनि के राशि बदलते ही कुछ राशियों पर शनि की साढ़े साती का प्रभाव शुरू हो जाता है। शनि की साढ़े साती का प्रभाव जातक के कर्म के आधार पर अच्छा या बुरा हो सकता है। वर्तमान में कुंभ, मीन व मकर राशि वालों पर शनि की साढ़े साती का प्रभाव चल रहा है। जानिए इनका उपाय।
शास्त्रीय दृष्टिकोण से सर्वप्रथम तो शनि देवता जो है वह कर्म के अनुसार ही न्याय करते हैं और तदनुसार ही व्यक्ति को फल प्रदान करते हैं और बिल्कुल तौल कर न्याय करते हैं। तो सबसे सरल और सहज उपाय जो है वह तो भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए, क्योंकि शनिदेव जो है वो शिव जी के ही शिष्य हैं। तो जब किसी जातक के गुरु का सम्मान होता है तो शिष्य अपने आप प्रसन्न हो जाता है। तो भगवान शिव की आराधना करें, शिव जी को जल से नित्य स्नान कराएं, ग्यारह बिलपत्र समर्पित करें, है ना। मकर और कुंभ दो राशियों का शनि देवता प्रतिनिधित्व करते हैं, तो महाराज दस दीपक लगाएं भगवान शिव के यहाँ, एकादश बिलपत्र समर्पित करें, शमी भी समर्पित करें भगवान शिव को, क्योंकि शनि की भी जो औषधि है वो शमी है, है ना। शनिवार को विशेष रूप से शमी पत्र भगवान शिव को समर्पित करें, भगवान शिव की आराधना पूजन करें, पीपल की परिक्रमा करें, पीपल के वृक्ष पर, पीपल के समीप जाकर के वहां पर त्रिदेवताओं को प्रणाम करने के साथ ही शनिदेव को प्रणाम करें और एक चौमुखी दीपक बना करके उसमें चार अलग अलग बत्तियां, कई बार क्या करते हैं जातक की दो बत्ती लंबी बना लेते हैं और दोनों क्रॉस में रख देते हैं, पर अलग अलग चार बत्तियां बना करके सरसों के तेल से वहां पर पीपल के वृक्ष में शनि की पीड़ा की शांति के निमित्त उस दीपक को प्रज्वलित करें, दीपक को प्रणाम करें और पीपल की एकादश परिक्रमा करें, पीपल देवता से भी प्रार्थना करें, भगवान शिव से भी प्रार्थना करें, शनिदेव का स्मरण करें तो शनिदेव निश्चित रूप से प्रसन्न होकर के जातक का कल्याण करते हैं। शनि जब प्रसन्न हो जाते हैं तो वह भी खूब अपार संपत्ति प्रदान करते हैं, सुख वैभव प्रदान करते हैं। और शनि अगर रुष्ट हो जाते हैं तो सब कुछ ले भी लेते हैं। लेंगे वो उसका नहीं जो भगवान शिव की शरण में रहेगा। इसलिए भगवान शिव की आराधना करें, भगवान शिव को प्रसन्न रखें तो शनि स्वतः प्रसन्न हो जाएंगे। ओम।